Hello friends, welcome back to my YouTube channel SPDL Tips So friends, आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपनी Facebook profile photo को only me कैसी रख सकते हैं जी हाँ दोस्तों, आप अपनी Facebook profile photo को अगर आप अपने friend को भी नहीं दिखाना चाहते तो आप उसको बिना delete किये, उसको only me रख सकते हैं तो कैसे क्या पूरा process है, आज किस वीडियो में हम यहीं बताएंगे तो आएए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों, इसके लिए हम Facebook की application को open कर लेंगे इसके लिए हम Facebook light application यूज नहीं कर रहे हैं जो Facebook की official है, वो यूज कर रहे हैं जैसे फ्रेंड, आप अपनी Facebook application को open कर लेंगे उसके बाद आपको right corner पर जो three line का option मिलता है simply इस पर click कर दीजिए जैसे आप इस पर click करेंगे दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आपको see your profile का एक option देखने को मिलेगा यानि आप अपनी Facebook profile mentor हो जाएए तो जैसे जी दोस्तों आप अपनी Facebook profile mentor हो जाएएगे और जो भी आपकी Facebook profile photo है simply इस पर tap कर दीजिए और जैसे इस पर tap करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर दोस्तों थर्ड पर एक option मिलता है वीव profile picture का simply आप इस वीव profile picture के option पर क्लिक करेंगे तो आपकी Facebook profile photo कुछ इस तरह सी जानी फुल साइज में यहाँ पर देखने को मिलेगे अब उसके बाद जैसे यह आपकी Facebook profile फुल साइज में हो जाती है उसके बाद आपको right side के three corner dot मिलेंगे तो यहाँ पर आपको right side के top पर यहाँ पर इस three dot के option पर जैसे किलिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको फिर से कुछ option देखने को मिलते हैं जस्ट उसके निचे आपको एक option देखने को मिलेगा edit privacy का simply इस edit privacy के option पर जैसे किलिक करेंगे तो यहाँ पर edit privacy के कुछ function खुल कर आ जाते हैं यह by default यहाँ पर public है यानि हमारी Facebook profile को हमारी friend के अलावा unknown person भी हमारी profile को देख सकते हैं तो उसके बाद यहाँ पर आपको एक नीचे option देखने को मिलता है see more का simply इस see more के option पर click करेंगे तो यहाँ पर सबसे end में आपको दोस्तो only me का एक option देखने को मिल जाता है तो simply आप जैसे इस only me पर कर देंगे और उसके बाद आपको back चले जाना है यहाँ पर हमारी profile photo पहले public थी अब यह only me हो चुकी है यानि आप हमारी profile photo को सिर्फ only me देख सकते हैं और उसके अलावा कोई भी अनाउन person नहीं देख सकता तो यहाँ पर बस आपको एक चोटी सी setting करनी है तो यहाँ पर हम फिर से एक बार दोराएंगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है आपकी वीव profile photo करके इस three dot की option पे किलिक करके edit privacy पे किलिक करना है और यहाँ पर आपको see more पे किलिक करके यहाँ पर end में आपको एक only me का बठन देखने को मिलता है simply इसको only me कर दीजिए उसके बाद आपकी facebook profile को कोई भी नहीं देख पाएगा सिर्फ आपके सिवा तो यही एक best तरीका है दोस्तो आप अपनी facebook को profile photo को delete के बिना इसको only me कर सकते हैं यानि किसी को किसी से भी छुपा सकते है so I hope different आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी यह information आपको अच्छी लगी होगी so दोस्तो मिलते हैं सितरे की नई interesting वीडियो में तब तक के लिए दोस्तो धन्यवाद